हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो सरकारी रिजल्ट अड़ा दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे SSC MTS क्या है स्टाप सेलेक्शन कमीशन द्वारा SSC MTS का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है तो इसके बारे में इस वीडियो में आपको इसमें अगर आपका सेलेक्शन होता है तो आपकी पोस्टिंग भारस सरकार के विभिन मंत्राल है या फिर डिपार्टमेंट या फिर ओफिस में की जाएगी इसके अलावा विभिन कंस्टियूशन बोड़ी या फिर टिबूनेल सिंसब में आपकी पोस्टिंग हो सकती है अगर काम की बात करें तो आपका काम जो है मल्टि टास्किंग का होगा जैसे कि ओफिस में किसी फाइल को एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में ले जाना आफिस को खोलना आफिस को बंद करना और टेबल साप करना कम्प्यूटर डेस्ट सही करना इसके अलावा जिरॉक्स कराना यहीं सारे काम जो है नॉर्मल काम आपको करने होंगे और सैलरी आपकी जो है इसमें आपका पे लेबल 1 होगा आइस पर मैट्रिक 7 पे कमिशन तो इसमें आपकी सैलरी लगबग 20,000 से 25,000 के बीच में होगी यह सिटी वाइस जो है कम या ज़ादा होगी जो मेट्रो सिटीज है उसमें ज़ादा होगी उसमें हाउस रेंट अलावेंस ज़ादा मिलेगा आपको और जो नौन मेट्रो सिटीज होंगी ग्रूप टियर 3 सिटीज उसमें आपको कम मिलेगा अब बात करते हैं कौन-कौन से लोग एप्लिकेशन फार्म फिल कर सकते हैं अगर आप भारत के नागरिक हैं या फिर नेपाल की प्रजा है या फिर भूटान की प्रजा है या फिर आप तिबबत के रिफ्यूजी हैं और एक जनुरी 1962 से पहले भारत में सेटल हो गये हैं तो आप जो इसका एप्लिकेशन फार्म फिल कर सकते हैं इसके लिए आपकी एज जो 18 से 25 साल के बीच में होनी चाहिए लेकिन अगर आप SCST केटेग्री में अप्लाइ करेंगे तो 5 साल का एज रिलेक्सेशन मिलेगा OBC को 3 साल का एज रिलेक्सेशन और Physically Challenge Candidate को जो है minimum qualification 10th pass है अगर आप इससे अधिक भी पड़े हैं तो आप apply कर सकते हैं application fees की बात करें तो 100 रुपे application fees है सभी category की candidate के लिए लेकिन अगर आप महिला उम्मीदवार हैं किसी भी category की हैं तो आपको कोई भी application fees नहीं देनी होगी इसके लवा अगर आप SCST category में है या फिर PWD category में है disabled person है या फिर ex-serviceman है तब भी आपको कोई भी fees नहीं जमा करनी होगी अब बात करते हैं examination scheme की तो इसमें आपका सबसे पहले paper 1 computer based examination होगा जिसमें objective type multiple choice question पुछे जाएंगे total 100 question होगे 100 number के एक number का एक question उसके बाद आपका descriptive paper होगा जो की 50 number का होगा जिसमें essay और later writing करनी होगी वो आप किसी भी language में कर सकते हैं आपको language select करनी होगी total 28 language है उन में से आपको एक select करनी होगी आप देख सकते हैं paper 1 में journal English से 25 question, journal intelligence और reasoning से 25 question, numerical aptitude से 25 question और journal awareness से 25 question पुछे जाएंगे 90 minute का time दिया जाएगा इस question paper को solve करने के लिए और इसमें 1 4th negative marking है यानि के 0.25 marks जो है आपके negative काट लिए जाएंगे अगर गलत उत्तर हुआ अब आप देख सकते हैं descriptive paper में आपको short essay और later लिखना होगा English में या फिर अन्नी किसी language में total 23 language है 50 number का paper होगा 25 का essay और 25 का later और इसके लिए आपको 45 minute का time दिया जाएगा तो ये थी इसकी जानकारी details labels जानना चाहते हैं तो मैंने इसका video बनाया है आप देख सकते हैं इसके साथ ही बता दें अगर आप घर बैठेस की online तयारी करना चाहते हैं तो unacademy द्वारा SSC MTS की तयारी करने वालों के लिए नए batch start कर दिये गए है unacademy के plus subscription में आपको इंडिया के best educators द्वारा live classes दी जाएंगी live test करवाए जाएंगे और quiz करवाए जाएगी इसके लावा सारा syllabus cover करा जाएगा study material आपको PDF form में provide करा जाएगा इसके लावा आपको इसमें unlimited access मिलेगा जो कि आपके लिए बहुत ही beneficial है और आपको केवल एक plan लेना उसके बाद ssc non technical के सारे exams की तयारी भी कर सकते हैं तो आप एक plan लेंगे और उसके बाद आपको इतने सारे benefits मिलेंगे वही पर iconic में plus का सारा benefit मिलेगा और doubt solving में आपको priority दी जाएगी live classes में आपको priority दी जाएगी तो यहाँ पर आप iconics लेक करें यह आपके लिए ज्यादा beneficial है वैसे आप plus भी ले सकते हैं आप कोई भी plan ले आप देख सकते हैं केवल 390 रुपे पर month में आप इसका plan ले सकते हैं लेकिन इस पर भी आपको discount मिलेगा अगर आप SRADDA कोपन कोड यूज करेंगे SRADDA उसके बाद आप apply बटन पे क्लिक करें और proceed to pay बटन पे क्लिक करें अब आप देख सकते हैं SRADDA कोड यूज करने पर आपको 10% का extra discount मिला है तो maximum discount के लिए आप SRADDA कोड यूज करें इसके साथ इससे related कोई आने जानकारी चाहते हैं तो आप मैंसे पूछ सकते हैं लिंक मैंने वीडियो के description में दे दिया है